नेक्स्ट आते हैं फॉर्मेट, format cell पर चलते हैं। तो ये alignment था, alignment आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें ऑप्शन है एक रैप टेक्स्ट। तो रैप टेक्स्ट क्या होता है और श्रिंक टू फिट, तो पहले रैप टेक्स्ट को समझते हैं। अब यहां पर मैं इसको नॉर्मल कर देता हूं alignment को। फॉर्मेट पर जाते हैं, format cell पर क्लिक करते हैं। मैं इसके डिग्री को वापस नॉर्मल जीरो डिग्री पे कर देते हैं। ओके किया मैंने इसको यहाँ पर। अब यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा कम कर देते हैं सेल की हाइट। अब आप देख रहे हैं ये रामजीत सिंह इधर उधर जा रहा है, कुछ हिस्सा इधर आ गया, कुछ हिस्सा इधर आ गया, अपने सेल के एरिया में ये नहीं है। तो हम क्या करेंगे, फॉर्मेट पे गए, format cell पे गए और ये रैप टेक्स्ट ऑप्शन है। जैसे ही मैंने रैप टेक्स्ट किया तो क्या होगा देखिएगा, ओके किया तो इसने कॉलम की विड्थ उतनी ही रहने दी और कंटेंट को नीचे ले आया। इसने रो की हाइट बढ़ा दी। उसने कहा ठीक है कॉलम इतना ही रहेगा, लेकिन जो भी कंटेंट अब आप लिखोगे वो नीचे की तरफ बढ़ता जाएगा, विड्थ वाइज नहीं बढ़ेगा। तो ये रैप टेक्स्ट का फायदा है। आप ये ऑप्शन यहां से भी यूज कर सकते हैं alignment टैब पे रैप टेक्स्ट। तो कुछ चीजें format cell में जो अंदर दी हैं वो बाहर भी दी हैं। format cell पे क्लिक करेंगे, फॉन्ट ऑप्शन है तो यहां से फॉन्ट बदल सकते हैं, फॉन्ट आप यहां से भी बदल सकते हैं। फॉन्ट स्टाइल है, बोल्ड इटैलिक करना है तो फॉन्ट का टाइप चेंज करना है, तो ये बहुत सारी चीजें आप यहाँ पर इजीली कर सकते हैं। सुपर स्क्रिप्ट, सब स्क्रिप्ट जो जनरली आप एम एस वर्ड में यूज करते हैं उन्हें आप यहाँ भी यूज कर सकते हैं। ओके किएंगे तो देखिए आपका जो कंटेंट है उसका सेल चेंज हो जाएगा, उसके फॉन्ट का स्टाइल चेंज हो जाएगा। तो format cell पर आगे चलते हैं। आगे है आपका बॉर्डर, सेल का बॉर्डर आप दे सकते हैं। मान लीजिए चारों तरफ आउटलाइन देनी है, आउटलाइन भी आपने सेट कर ली है, आउटलाइन का स्टाइल भी आप चूज कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस तरीके का बॉर्डर लगाना चाहते हैं। तो ये है आपका आउटलाइन बॉर्डर कि इस सेल के चारों तरफ एक बॉर्डर लग जाए, और उसके बाद जैसे ही आप ओके करेंगे तो आप देखिए सेल के चारों तरफ एक बॉर्डर आ गया। ये बॉर्डर ऑप्शन आपको यहां भी मिलेगा। आप चाहते हैं यहां से यहां तक बॉर्डर आ जाए तो ये ऑल बॉर्डर ऑप्शन है, हटाना चाहते हैं नो बॉर्डर कर दीजिए। तो ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है बॉर्डर लगाना है या नहीं लगाना है। आगे चलते हैं, format cell में फिल, तो कलर भर दीजिए सेल के अंदर। ये यहां से भी भर सकते हैं और ये यहां से भी भर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये कलर भरने के लिए आपको format cell पे अंदर जाने की भी जरूरत नहीं है, आप सीधे यहाँ फॉन्ट पे जाइए, यहाँ से भी आप कलर फिल कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद आप अंदर का टेक्स्ट चेंज कलर चेंज करना चाहते हैं तो साइड वाला ऑप्शन ले लीजिए, तो ये टेक्स्ट का कलर को बदल देता है। तो ये कुछ फीचर हैं फॉर्मेट सेल्स की। वापस देख रहे हैं format cell पे प्रोटेक्शन ऑप्शन है, तो ये आपके सेल को लॉक कर सकता है। ये भी हमारे कोर्स का पार्ट नहीं, ज्यादा एडवांस में हम आगे नहीं चल रहे। तो format cell में number, alignment, font, border, fill, protection, ये कुछ फीचर्स हैं। ये हिडन ऑप्शन है, आप अगर आप हाइड करेंगे तो ये कॉलम आपका हाइड हो जाएगा। इस तरीके से रो भी हाइड हो जाती है। सो कैंसिल करते हैं।
तो आपको format cell समझ में आया। अकॉर्डिंग टू बुक तो केवल इतना ही है कि format cell पे आप आते कैसे हैं, डायलॉग बॉक्स है, दैट्स इट. हमने लेकिन आपको ऑप्शंस भी दिखाए कि format cell पे काम कैसे होता है। Renaming, adding and reorganising worksheet, किस तरीके से शीट का नाम चेंज करते हैं, ऐड करते हैं और रिमूव करते हैं। तो वापस एक्सेल पर आते हैं। ये शीट वन है, ये शीट टू है, ये शीट थ्री है। नीचे आप देख रहे हैं कर्सर पर लिखा है शीट वन, यहां लिखा है sheet two, sheet three. By default Excel में तीन शीट आती हैं। आप इन्हें राइट क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं सिंपली, यहां से आप इजीली डिलीट कर सकते हैं, या फिर आप होम टैब में ये सेल्स ग्रुप में इंसर्ट ऑप्शन है, ये इंसर्ट शीट ऑप्शन है, यहां से आप शीट भी ऐड कर सकते हैं और यहां से राइट क्लिक करके भी ऐड कर सकते हैं। डिलीट करनी है तो डिलीट ऑप्शन है, डिलीट शीट, शीट डिलीट हो जाएगी। देखिए यहां से शीट डिलीट हो गई। ये शीट थ्री डिलीट करनी है, डिलीट कर दीजिए तो डिलीट शीट हो गई। तो ये सिंपल तरीका है कि आप अपनी शीट को डिलीट कर देंगे। लेकिन अगर आप इस बार कोई शीट डिलीट करते हैं तो वो वापस नहीं आएगी, वो अंडू नहीं हो सकती। तो इसलिए सावधान रहिएगा, जब भी आप एक्सेल पे काम करें तो आपकी डिलीटेड शीट वापस नहीं आएगी। राइट क्लिक कीजिए, आप यहां से इंसर्ट भी कर सकते हैं। इंसर्ट करेंगे तो पूछेगा वो आपसे क्या ऐड करना है, आप कीजिए वर्कशीट ऐड करनी है, ओके। तो अब देखिए यहां पर वर्कशीट आ गई है। तो ये तरीका है शीट को ऐड करना और डिलीट करना। ऑर्डर चेंज करना है, मान लीजिए शीट फाइव आपको शीट टू के बाद लानी है, तो आप इस पर क्लिक कीजिए, इसको ऐसे आगे पीछे आप मूवमेंट करा सकते हैं। यहाँ पर ये एक और बटन है, ये इंसर्ट वर्कशीट का ही बटन है, ये भी यहाँ से भी आप शीट ऐड कर सकते हैं, या shift plus F eleven shortcut key होती है, इसका भी आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको नाम चेंज करना है तो राइट क्लिक कीजिए, रीनेम ऑप्शन, और यहाँ पर आप अपनी शीट का नाम कुछ भी दे सकते हैं। मैंने शीट का नाम दीप रख दिया। दूसरी शीट का नाम मान लीजिए मुझे कुछ और रखना है तो मैंने इसका नाम हैरी रख दिया। आपको हैरी को दीप के बाद लाना है, राइट क्लिक करेंगे तो ये मूव ऑप्शन भी है। आपने कहा भाई मुझे इसकी जो है हैरी के बाद या मूव टू एंड कर दिया तो ये लास्ट में पहुंच गई। तो ये डिपेंड करता है हम कहां पे इसको मूवमेंट करना चाहते हैं, तो ऑप्शन से भी कर सकते हैं और क्लिक करके इसको आगे पीछे भी मूवमेंट दे सकते हैं। तो ये तरीका है शीट को रीऑर्डर करना, शीट का नाम चेंज करना, शीट को ऐड करना और शीट को डिलीट करना। तो ये ऑप्शन यहां पर बताए गए हैं इस बुक के अकॉर्डिंग, तो हमने ये तीनों ऑप्शन ट्राई करके भी देख लिए हैं। आगे आते हैं प्रिंटिंग अ वर्कशीट। जब भी हम एक वर्कशीट को प्रिंट करते हैं तो हमारे सामने क्या-क्या ऑप्शंस आते हैं। तो जब भी आप एक शीट पर आएंगे और कंट्रोल प्लस पी शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं, ये तरीका है प्रिंट करने का, या फिर फाइल मेन्यू में आपको ये प्रिंट ऑप्शन मिलेगा, इसका यूज कर सकते हैं। जनरली जब आप प्रिंट करते हैं तो सेल के ग्रिड नजर नहीं आते, जिन पर बॉर्डर लगा होता है केवल वही हिस्सा नजर आता है। तो इसको भी आप देख सकते हैं।
ये प्रिंट बटन है, इस पर क्लिक करते ही प्रिंट हो जाएगा, जो आपके कंप्यूटर से प्रिंटर कनेक्टेड होगा। कितनी कॉपी निकालनी है तो कॉपीज यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। यहाँ प्रिंटर का नाम आएगा। एक्टिव शीट प्रिंट करना है, यानी कि जितना हिस्सा जो भी आपकी शीट पर आ रहा है वो सारा हिस्सा प्रिंट हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए पाँच छह पेज हैं और आपको केवल पेज नंबर वन चाहिए तो यहाँ वन टू वन करेंगे तो पेज नंबर एक आएगा। वन टू टू करेंगे तो पेज नंबर एक से लेके पेज नंबर दो आएँगे। टू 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 करेंगे तो पेज नंबर दो प्रिंट होगा। वन साइड निकालना है या बोथ साइड निकालना है, ये आप सेट कर सकते हैं यहाँ पर। पोर्ट्रेट है या लैंडस्केप लोकेशन है, ये आप चूज कर सकते हैं। पोर्ट्रेट ऐसा है जो आपको साइड में दिख रहा है, लैंडस्केप करेंगे तो ये ऐसा पेज हो जाएगा, यानी कि विड्थ बढ़ जाएगी, हाइट कम हो जाएगी। तो इस तरीके से आप पोर्ट्रेट या लैंडस्केप चूज कर सकते हैं। उसके बाद में मान लीजिए मैं पोर्ट्रेट कर देता हूँ, जनरली पोर्ट्रेट करते हैं, और ये लेटर है, इसका साइज हम ए फोर शूट करते हैं। ए फोर हम इसलिए रखते हैं क्योंकि जनरली जो हम पेपर प्रिंट निकालते हैं, जो हमें फोटोकॉपी वाला पेपर होता है, वो ए फोर साइज का होता है। ये मार्जिन ऑप्शन है कि आप देख रहे हैं ये जो टेन लिखा है, ये लेफ्ट से कितनी दूरी पर है, राइट से कितनी दूरी पर है, टॉप से कितना, बॉटम से कितना। तो नॉर्मल मार्जिन होता है ये, इसमें लिखा भी हुआ है कितने इंचेस में, 0.75 इंचेस है। तो आप अपने अकॉर्डिंग पेज का मार्जिन भी सेट कर सकते हैं। कस्टम मार्जिन पर जाएंगे तो और भी मार्जिन लगा सकते हैं। नो स्केलिंग, अगर आप चाहते हैं कि भाई मैं कोई मार्जिन नहीं देखना चाहता, जैसा भी ये कंटेंट प्रिंट कर दो, तो नो स्केलिंग भी कर सकते हैं। तो जनरली हम इसको नो मार्जिन, नॉर्मल मार्जिन पे काम करते हैं और नो स्केलिंग रख के छोड़ते हैं। और अब आप प्रिंट करेंगे तो आपका कंटेंट प्रिंट हो जाएगा। वापस बुक पर आते हैं। तो हमने ये चैप्टर फोर को काफी प्रैक्टिकली भी देखा है और थ्योरेटिकली भी यहाँ समझ रहे हैं। कुछ की पॉइंट्स हैं वो भी एक बार देख लेते हैं। Copying makes a duplicate entry of the cell content. Copying आपके सेल की डुप्लीकेट एंट्री बनाता है। Moving delete the cell content from its original place. जो मूविंग है, जिसे मैं आपको बता रहा था कट पेस्ट, वो एक जगह से आपका कंटेंट दूसरी जगह लेकर जाएगा। Cut and copy options are present in the clipboard group. बिल्कुल सही बात है, क्लिपबोर्ड ग्रुप में होते हैं, होम ग्रुप, होम टैब में। Control plus A can be use to select all the cells. सारे सेल सेलेक्ट करने हो तो जो मैंने आपको ऑप्शन बताया था उस बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं, या control plus A shortcut key का भी यूज कर सकते हैं। Shortcut key for adding a new worksheet is shift plus F eleven. नई शीट ऐड करनी है तो शिफ्ट प्लस एफ इलेवन का भी यूज कर सकते हैं। When you first open a new Excel workbook it gives you three sheets to work with and these are named as sheet one, sheet two, sheet three. जब भी आप एक किसी एक्सेल की नई फाइल पर काम करते हैं तो उसमें तीन शीट मिलती हैं और उनके नाम भी कुछ ऐसे ही होते हैं, शीट वन, शीट टू और sheet three. A worksheet can be renamed, worksheet का नाम चेंज किया जा सकता है। Control plus N is use to open a new blank workbook, और एक नई एक्सेल फाइल बनाने के लिए कंट्रोल एन शॉर्टकट की का यूज करते हैं। तो आई होप चैप्टर फोर आपको काफी हद तक समझ में आया होगा, और आपकी फिर भी कोई क्वेरी है प्रैक्टिकली पोर्शन को लेकर के तो आप हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं।